Jyotiraditya Scindia जब से बीजेपी में आए हैं, वो और उनके विधायक कहीं ना कहीं पुराने बीजेपी नेताओं की नजरों में खटकते रहे हैं। सिंधिया से परेशान ऐसे नेताओं में सबसे ऊपर हैं गुना सांसद K P Yadav, जिन्होंने पिछले लोकसभा चुनाव में सिंधिया को करारी शिकस्त दी थी। दोनों की ये अदावत कैसे बढ़ा रही है सिंधिया की मुश्किलें, देखिए इस रिपोर्ट में। Jyotiraditya Scindia जब बीजेपी में आए तो अपने साथ समर्थकों का लाव लश्कर भी लेकर आए। साथ ही उन्होंने अपने ज्यादातर समर्थकों को मलाईदार पदों पर फिट भी करा दिया। हालात ये हैं कि अंदर ही अंदर दर्द तो पुराने बीजेपी नेताओं के हैं, लेकिन ज्यादातर नेता अपना ये दर्द बयान नहीं कर पा रहे हैं। इसी बीच गुना सांसद K P Yadav लगातार सिंधिया और उनके समर्थकों पर हमलावर हैं। उन्होंने सिंधिया समर्थकों की शिकायत करते हुए बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda को पत्र तक लिखा। K P Yadav के इस पत्र से राजनीतिक गलियारों में जबरदस्त खलबली मची हुई है और ऐसा पहली बार हुआ है कि K P Yadav के इस विरोध पर सिंधिया को बयान देना पड़ा।
मैंने इस बात की मुझे कुछ सूचना मिली है। केपीवी मेरे परिवार के सदस्य हैं। भारतीय जनता पार्टी का हर कार्यकर्ता, चाहे वो प्रभारी मंत्री हो या कार्य कार्यकर्ता हो या विस्तारक हो या बूथ का प्रभारी हो, सब हमारे हैं। सबको मिलके काम करना चाहिए। जो भी एक दूसरे के साथ जो मिलन की जो कमी भी है वो भी हो जानी चाहिए और हम लोगों को आगे प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में और नड्डा जी के नेतृत्व में जो जिम्मेदारियां दी गई हैं उन जिम्मेदारियों का निर्वाह हम लोगों को साथ में मिलकर करना चाहिए।
तो सुना आपने कि सिंधिया K P Yadav को परिवार का सदस्य तो बता रहे हैं, साथ में ये भी स्वीकार कर रहे हैं कि मिलन में कहीं ना कहीं कमी रह गई है। अब ये मिलन की कमी का कारण सिंधिया समर्थक हैं या पुराने बीजेपी नेता, ये तो बीजेपी हाईकमान ही तय करेगा। लेकिन K P Yadav लगातार विरोध कर सिंधिया की मुश्किलें जरूर बढ़ा रहे हैं। अब देखना होगा कि सिंधिया की ये मिलन वाली नसीहत का सिंधिया समर्थक ही कितना पालन करते हैं। db live के लिए गजेंद्र इंगले की रिपोर्ट।